का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपसे लोग को NCERT book class 9th विज्ञान चैप्टर दो, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, अध्याय समीक्षा। सामान्य रासायनिक प्रकृति के पदार्थ को जो एक ही प्रकार के कणों से बने होते हैं शुद्ध पदार्थ कहते हैं। मिश्रण, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मेल से बने पदार्थ को मिश्रण कहते हैं, जैसे जल में चीनी, रक्त, वायु और बालू नमक का मिश्रण आदि। समुद्र का जल, खनिज, मिट्टी आदि सभी मिश्रण के उदाहरण हैं। किसी पदार्थ को अन्य प्रकार के तत्वों में भौतिक प्रक्रम द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है, यह शुद्ध पदार्थ होते हैं, जैसे सोडियम क्लोराइड, चीनी आदि। तत्व एलिमेंट, तत्व किसी पदार्थ का वह मूल रूप होता है जो एक ही प्रकार के रासायनिक प्रकृति के बने होते हैं और जिसे किसी भी भौतिक या रासायनिक प्रक्रम के द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है, तत्व कहलाता है, जैसे लोहा, ऑक्सीजन, सल्फर, सोना, चांदी आदि। यौगिक कंपाउंड, दो या दो से अधिक तत्वों के मेल से एक निश्चित अनुपात में रासायनिक प्रकृति द्वारा बने पदार्थ को यौगिक कहते हैं, जैसे जल, नमक, चीनी, अल्कोहल एवं कार्बन डाइऑक्साइड आदि यौगिक हैं। समांगी मिश्रण, वह मिश्रण जिनकी बनावट समान हो और इसके कणों को अलग-अलग नहीं पहचाना जा सके, समांगी मिश्रण कहते हैं, जैसे नमक और जल का घोल। विषमांगी मिश्रण, वह मिश्रण जिसके अंश भौतिक रूप से अलग होते हैं और इसके कणों को अलग-अलग पहचाना जा सकता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है, जैसे लोहे के बुरादे और बालू का मिश्रण। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। विलयन पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, जैसे ठोस, मिश्र धातु, द्रव्य, नींबू, पानी, गैस आदि। वायु। विलयन के कण समान रूप से विपरीत रहते हैं, अर्थात इनके कणों को अलग-अलग पहचाना नहीं जा सकता है, जैसे नींबू, चीनी, पानी में एक ही स्वाद होता है। पाठ्यगत प्रश्न, क्वेश्चन नंबर एक, शुद्ध पदार्थ से आप क्या समझते हैं? उत्तर, वह पदार्थ जिसमें मौजूद सभी कण समान रासायनिक समान रासायनिक प्रकृति के हैं तथा एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है, शुद्ध पदार्थ कहलाता है। क्वेश्चन नंबर दो, समांगी और विषमांगी मिश्रणों में अंतर बताइए। समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण। नंबर एक, समांगी मिश्रण, इसके संघटकों की बनावट समान होती है। विषमांगी मिश्रण नंबर एक, इसके संघटकों की बनावट भौतिक दृष्टि से। नंबर दो, इसके विभिन्न अवयवों के बीच स्पष्ट पृथक्करण सीमाएं नहीं होती। नंबर तीन, उदाहरण शक्कर या चीनी का विलयन। विषमांगी अलग होती है। नंबर दो, इसके विभिन्न अवयवों के बीच पृथक्करण सीमाएं होती हैं। नंबर तीन, उदाहरण सोडियम क्लोराइड और लोहे की छीलन। क्वेश्चन नंबर एक, उदाहरण के साथ समांगी एवं विषमांगी मिश्रणों में विभेद कीजिए। विलयन, निलंबन और कोलाइड एक दूसरे में से किस प्रकार भिन्न हैं? उत्तर, विलयन। नंबर एक, विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण है। नंबर दो, इसके कणों में समांगिकता होती है। नंबर तीन, इसके कण इतने सूक्ष्म होते हैं कि आंख से नहीं देखे जा सकते। नंबर चार, विलयन में प्रकाश का मार्ग दिखाई नहीं देता। नंबर पाँच, छानने की विधि द्वारा विलयन के कणों को विलयन के विलयन से पृथक नहीं किया जा सकता। नंबर छः, यह स्थायी होती है। निलंबन। नंबर एक, यह एक विषमांगी मिश्रण है। नंबर दो, इसके कणों में समांगिकता नहीं होती है। नंबर तीन, इसके कण बड़े होते हैं और यह आँखों से देखे जा सकते हैं। नंबर चार, इनके निलंबित कण प्रकाश के किरण को फैला देते हैं। नंबर पाँच, इसे छानने की विधि से अलग किया जा सकता है। नंबर छः, यह अस्थायी होते हैं। कोलाइड। नंबर एक, यह भी एक विषमांगी मिश्रण है। नंबर दो, इसके कणों में भी समांगिकता नहीं होती है। नंबर तीन, इनका आकार छोटा होने के कारण इन्हें आंखों से देखा नहीं जा सकता है। नंबर चार, यह प्रकाश के मार्ग को दृश्य बनाते हैं और टिंडल प्रभाव दिखाते हैं। नंबर पाँच, छानने की विधि से इसके कणों को पृथक नहीं किया जा सकता है। नंबर छः, यह सभी अस्थायी होते हैं। अगर video acchi lagi तो video को लाइक करें, शेयर करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe Jarur Karen. Thank you for watching.